तो गाइस 2019 में एनवीएस का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके Previous year के जितने भी यहाँ पे जीएस का पोर्शन है वो सारा का सारा एक वीडियो में ख़त्म कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं, यहाँ पर पूरे के पूरे तीन शिफ्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो देखिएगा यहाँ पे जो आपका थर्ड शिफ्ट था इसमें कैसे प्रश्न आपको पूछे गए। तो इसमें कहता है कि शहरों और कस्बों में बढ़ते प्रदूषण की समस्या को हल करने के लिए केंद्र सरकार ने डैश प्रारंभ किया है। देखिए पहले क्या था, 2019 में आपको 25 क्वेश्चन देखने को मिले थे जीएस के, लेकिन इस बार जो है आपको 30 क्वेश्चन जीएस के देखने को मिलेंगे। केंद्र सरकार ने डैश प्रारंभ किया था, तो प्रारंभ किया था क्या, राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम। क्या, राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम स्टार्ट किया गया था। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो इसमें कहते हैं कि टी ट्वेंटी क्रिकेट में अफगानिस्तान ने किस देश के विरुद्ध खेलते हुए सबसे अधिक रन बनाए। अब अफगानिस्तान ने सबसे ज़्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम किया हुआ है, तो आयरलैंड के खिलाफ खेलते हुए ने टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रन बनाए थे, ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो कहते हैं कि पंडित जवाहरलाल नेहरू निम्न में से किस समिति के अध्यक्ष नहीं रहे। ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू किस समिति के अध्यक्ष नहीं रहे हैं, तो वो हो जाएंगे प्रारूप समिति के। इसके अध्यक्ष कौन थे, बी आर अंबेडकर थे। ठीक है, कौन थे, बी आर अंबेडकर थे। बाकी राज्य समिति, संघीय शक्ति समिति और संघीय संविधान समिति, इन सभी के जो क्या थे सदस्य, ये थे कौन, ये आपके थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे, तो इसमें कहते हैं भारत कच्चे तेल का सबसे बड़ा आयात करता है। ठीक है, भारत जो है कच्चे तेल का सबसे बड़ा आयात करता है, तो कौन से नंबर पे, ये हो जाएगा तीसरा। याद रखेंगे तीसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो इसमें पूछा गया कि निम्न में से किस राज्य का क्षेत्रफल किस दिए गए अन्य राज्यों की तुलना में बड़ा है। ठीक है, किस राज्य का क्षेत्रफल दिए गए अन्य राज्यों की तुलना में बड़ा है, तो देख देखें पाँच का, पाँच का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गुजरात। गुजरात जो है ये सबसे बड़ा है। ठीक है, झारखंड, पश्चिम बंगाल, ये सबसे बड़ा गुजरात है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो कहते हैं जब कोई सरकार उत्पादन लागत से कम दर पर अपने नागरिकों को माल या सेवाएं प्रदान करती है तो अंतर को वहन करने के लिए तो इसे क्या कहा जाता है। ठीक है, इसे क्या कहेंगे, तो इसको सब्सिडी कहा जाता है। जैसे गैस गैस सिलेंडर आपको दे जाता है अप्रॉक्स एक हज़ार के प्राइस पे, ठीक है, इसमें से कुछ सब्सिडी आती है जैसे डेढ़ सौ दो सौ रुपये ये आपके अकाउंट में वापस आ जाती है, तो यही चीज़ सब्सिडी होती है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो कहते हैं कि हाल ही में किस राज्य ने स्कूली बस्ते के भार को सीमित करने का निर्णय लिया है। ठीक है, किस राज्य ने स्कूली बस्ते के भार को सीमित करने का निर्णय लिया, तो क्वेश्चन नंबर सात का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा कर्नाटक। याद रखेंगे कर्नाटक इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो कहते हैं कि मनुष्य के जीवन के लिए ग्रह को उपयुक्त स्थल में रूपांतरित करने की प्रक्रिया डैश कहलाती है। ठीक है, मनुष्य के जीवन के लिए जो ग्रह को उपयुक्त स्थल में रूपांतरित करने की जो प्रक्रिया कहलाएगी वो क्या है, टेरा फार्मिंग उसे कहते हैं। ठीक है, टेरा फार्मिंग। मान लीजिए कोई ग्रह है जहाँ पर मनुष्य के उपयुक्त स्थल नहीं है, उसको वहाँ अगर बनाया जाता है, रिकंस्ट्रक्शन होता है वहाँ पे, तो उसको कहते हैं टेरा फार्मिंग। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो कहते हैं अकबर द्वारा इलाही संवत। ठीक है, अकबर के द्वारा जो दीन इलाही इन्होंने शुरू किया था अकबर ने, आप सभी को पता है कि इलाही संवत जो कैलेंडर था कब शुरू किया गया था, पंद्रह सौ चौरासी में इनके द्वारा इलाही संवत या फिर कैलेंडर शुरू किया गया। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं समुद्री जीवों की निम्न प्रजातियों में किसे जैविक रूप से अमर माना जाता है। ठीक है, समुद्री जीवों की कौन सी प्रजाति है जो अमर होती है, वो उसे कहा जाता है कभी ये मरती नहीं। तो याद रखें क्या, जेलीफिश जो होता है ये जैविक रूप से अमर इसको कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कंप्यूटर और इंटरनेट के क्षेत्र में आरएसएस, ठीक, आरएसएस का अर्थ क्या है। अब आरएसएस जो है ये आपका ये मत समझिएगा कोई संस्था है राजनीतिक, वो वाली नहीं है। तो क्या होगा इसका right answer, really simple syndication. क्या होगा, रियली सिंपल सिंडिकेशन, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। याद रखें क्या आरएसएस इसका मतलब है। क्वेश्चन नंबर अगला है कि यहाँ पर पूछा गया कि विश्व खाद्य कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। विश्व, विश्व खाद्य कार्यक्रम का जो मुख्यालय स्थित है वो इट-, इटली के रोम में स्थित है, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं भारत में जो वन संरक्षण अधिनियम है ये कब लागू हुआ? बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो भारत में जो वन संरक्षण अधिनियम लागू हुआ था वो लागू हुआ था यहाँ कब, 1980 में। कब? 1980 में लागू हुआ था, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसमें कला, कला स्वरूप का उसकी उत्पत्ति के राज से सही मिलान किया गया था। ठीक, कला स्वरूप का उसकी उत्पत्ति के राज से सही मिलान किया गया तो वो कौन से हो जाएंगे, वर्ली महाराष्ट्र। ठीक है, वर्ली जो है वो महाराष्ट्र में है। बाकी मधुबनी कहाँ है, बिहार में, सभी को पता है। कलमकारी कहाँ पे है, ये आपकी तमिलनाडु में है। ठीक है, वर्ली महाराष्ट्र में ये सही मैच है, बाकी सब गलत है। क्वेश्चन नंबर अगला है कि धनुर्वेद डैश से संबंधित है। ठीक है, धनुर्वेद का मतलब क्या होता है, ये हो जाएगा आपका तीरंदाजी से, यानी कि हथियार थे। ठीक है, तीरंदाजी जो होता है वो धनुर्वेद से संबंधित है, सभी को पता होगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर अगला जो है वो पूछा गया था कि देश का राष्ट्रपति बनने के लिए भारतीय नागरिक के लिए न्यूनतम आयु निर्धारित है। ठीक है, देश का राष्ट्रपति बनने के लिए जो भारतीय नागरिक के लिए जो न्यूनतम आयु निर्धारित करी गई है वह कितनी करी गई है, पैंतीस वर्ष। कितनी, पैंतीस वर्ष इसको किया गया है, याद रखेंगे। लोकसभा के लिए प्रधानमंत्री के लिए कितना है, वो है पच्चीस वर्ष। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो कहते हैं कि यहाँ पर देखिएगा थोड़ा सा इंग्लिश में लिखा हुआ है, तो which of the, which one of the following is defined the process of killing disease and producing micro organism in food item by heat. ठीक है, कहते हैं यहाँ पे एक प्रोसेस होती है जिसके कारण जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, सूक्ष्मदर्शी जीव होते हैं, उनको मारने के लिए, ठीक है, वो कौन सी प्रोसेस होती है, तो होती है पाश्चराइजेशन। क्या होती है, पाश्चराइजेशन। ये प्रोसेस होती है, जैसे दूध होता है, दूध को पाश्चराइजेशन, पाश्चराइजेशन प्रोसेस के द्वारा पैक किया जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं कि भारत में राशन प्रणाली का आरंभ बंगाल के अकाल के दौरान डैश से शुरू हुआ था। ठीक है, भारत में जब राशन प्रणाली जो अभी तो चुनावी मुद्दा बना हुआ है, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखिएगा जो राशन प्रणाली का आरंभ हुआ था वो 1940 के दशक में हुआ था। कब? जब बंगाल में अकाल पड़ा था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो पूछा गया था कि थर्मल फ्लास्क की दीवार के बीच उष्मा एक कुचालक डैश का होना फ्लास्क के अंदर तरल के तापमान को यथावत बनाए रखना, ये निर्वात होता है, ठीक है। जैसे आप जानते हैं कि जैसे ये कोई थर्मस फ्लास्क होता है जिसमें कोई भी चीज़ अगर गर्म है गर्म रहेगी, ठंडी ठंडी रहेगी, उसमें कुछ नहीं होता है, बस यहाँ पे दो लेयर होती हैं, इनके बीच में स्पेस होता है। यही स्पेस जो है यही इम्पोर्टेंट है, ये स्पेस होता है ना, यही आपका होता है बस, बाकी कोई टेक्नोलॉजी अंदर नहीं होती, सिर्फ स्पेस होता है। इसी वजह से क्या होता है, जो वस्तु गर्म है गर्म बनी रहती है, ठंडी ठंडी बनी रहती है, ये निर्वात जो होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि आईपीएल 2019 में चेन्नई किंग्स ने टीम को हराकर ग्रैंड फिनाले में प्रवेश किया। ये तो पुराना क्वेश्चन हो गया, दिल्ली कैपिटल को हराया था। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देखें तो कहते हैं कि ज्वाली ज्वाटी किस देश की मुद्रा का नाम है, ठीक है। ज्वाटी किस देश की मुद्रा का नाम, ये हो जाएगी पोलैंड। कौन सी? पोलैंड एक यहाँ पे ज्वाटी इसका नाम है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि वह तीसरा देश कौन सा है जिसने चंद्रमा पर अपना रोवर सफलतापूर्वक उतारा, ठीक है। वह तीसरा देश कौन सा है जिसने चंद्रमा पर अपना रोवर सफलतापूर्वक उतारा है, तो वो कौन सा हो जाएगा? चाइना। चाइना इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कौन सा महाकाव्य विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य माना जाता है। अब देखेंगे तो इसको क्या कहा जाता है? महाभारत। महाभारत जो है ये विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य माना जाता है। क्वेश्चन नंबर इसका राइट आंसर सी होगा। ये थर्ड शिफ्ट के हम क्वेश्चन कर रहे हैं अभी फिलहाल। फिर कहता है कि बलुआ पत्थर से बनी सबसे लंबी क्रेमपुरी किस राज्य में स्थित है, ठीक है। बलुआ पत्थर से बनी सबसे लंबी गुफा क्रेमपुरी जो है वह किस राज्य में स्थित है? याद रखेंगे कहाँ स्थित है? मेघालय में। ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल सही हो जाएगा, ये मेघालय में स्थित है। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो कहते हैं कि अबू धाबी में निर्मित किया जाने वाला पहला हिंदू मंदिर कौन सा है, ठीक है। देखिए कितने अच्छे लेवल के प्रश्न हैं। ये हो जाएगा श्री स्वामी नारायण मंदिर। कहाँ पे बनना है? ये अबू धाबी में, ठीक है, याद रखेंगे, ये इसका राइट आंसर हो गया। अब चलिए देख लेते हैं अगले शिफ्ट की ओर। ये 2019 का पेपर हम कर रहे थे, आपको याद दिला दूँ 2019 का जो एलडीसी का पेपर हुआ था उसको यहाँ पे करें तो एनवीएस के लिए सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। तो कहते हैं कि किस शब्द का अर्थ पालतू कुत्तों का वैज्ञानिक है? पालतू कुत्तों का वैज्ञानिक किसको कहा जाता है? तो याद रखेंगे साइनोलॉजी। क्या साइनोलॉजी जो होता है इसमें पालतू कुत्तों को बारे में हम इसमें पढ़ते हैं, पालतू कुत्तों का विज्ञान साइनोलॉजी को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे। जितने भी क्वेश्चन कराएँ आप लोग बताइएगा कमेंट में जरूर कि प्रश्नों का लेवल कैसा था, आपने कितना अटेम्प्ट यहाँ पे किया है। तो क्वेश्चन नंबर दो देखिए तो कहते हैं जो लाल कृमियों में डैश नामक एक संरचना होती है, ठीक है। लाल कृमियों में डैश नामक एक संरचना होती है जो उनको भोजन पीसने में उनकी सहायक करती है। तो क्या होगी? ये आपका हो जाएगा क्या? इसका राइट आंसर होगा पक्वाशय गिजर्ड। क्या पक्वाशय गिजर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनको भोजन पीसने में इनकी सहायता करते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि वयोवृद्धा स्वतंत्रता सेनानी, समाज सुधारक और नारीवादी सावित्री बाई फूले भारत में निम्नलिखित किस राज्य से हैं? अब सावित्री बाई फूले जिनको इतने नामों से जाना जाता है, एक तो स्वतंत्रता सेनानी थी, वयोवृद्धा, समाज सुधारक भी हैं और नारीवादी सावित्री फूले हैं। तो इनका याद रखेंगे कहाँ की रहने वाली, महाराष्ट्र की। कहाँ की हैं? महाराष्ट्र राज्य की हैं सावित्री बाई फूले। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगले में कहा गया कि भारत में भारत से किसने करतारपुर गलियारे का उद्घाटन किया? अब देखिए करतारपुर गलियारा बहुत ही फेमस है, अभी ये चल ही रहा है। तो करतारपुर गलियारा कॉरिडोर का उद्घाटन और सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव के अंतिम विश्राम स्थल के लिए तीर्थयात्रियों के पहले जत्थे को झंडी दिखाकर रवाना किया। तो किसने किया? ये हो जाएंगे नरेंद्र मोदी। किसने? नरेंद्र मोदी ने इसको रवाना किया। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं जो आपका ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है इसका अधिक सामान्य नाम का, ये तो बहुत आसान है, ये कई बार पूछा भी जाता है इसमें। तो क्या हो जाएगा? शुष्क परत, ठीक है। ड्राई आइस जो होती है इसको हम ठोस कार्बन के ना, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड के नाम से जानते हैं। ड्राई आइस को हम ठोस सी ओ टू के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, वीडियो पसंद है तो लाइक भी कर दें क्योंकि पेपर का जो लेवल पूछा जाता है वही हम करा रहे हैं। तो कहते हैं क्वेश्चन नंबर छः में कि निम्नलिखित में से कौन सी संस्था भारत में रेपो रेट, रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट निर्धारित करता है। अब रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट दर किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? तो याद रखेंगे ये आपका हो जाएगा आरबीआई, ठीक है। आरबीआई के द्वारा ही यहाँ पर आपकी रेपो रेट हो या फिर रिवर्स रेपो रेट हो ये निर्धारित करी जाती है। तो आपका right answer option number C हो जाएगा। और यहाँ पे एक देखिए मौद्रिक नीति जो होती है ना वो भी आरबीआई के द्वारा ही जारी करी जाती है। कौन सी? मौद्रिक नीति भी आरबीआई के द्वारा ही जारी करी जाती है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो इसमें कहते हैं कि विजयनगर की राजधानी प्राचीन शहर हम्पी के खंड वर्तमान में भारतीय राज्य में स्थित है। अब विजयनगर की आपने तो बात सुनी होगी, तो अभी देखिए यहाँ पे एक, एक इन्होंने नया राज्य भी बनाया है विजयनगर को, तो ये आप याद रखेंगे। तो इसका राइट आंसर होगा कर्नाटक। कहाँ? जो विजयनगर की राजधानी है या फिर प्राचीन में जिसको हम हम्पी के खंडहर के नाम से जानते थे वो कर्नाटक में स्थित है। अब कहाँ? कर्नाटक में स्थित है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं यहाँ पर कि आ, जो आपका बहुसर्जक भारतीय चित्रकार है ना मकबूल फिदा हुसैन ने अपनी चित्रकलाओं में जीवंत और मुक्त आत्मा का चित्रण करने के लिए निम्नलिखित में से किस पशु का मुख्य रूप से प्रयोग किया? देखिए कितना अच्छा प्रश्न पूछता है टीसीएस, यहाँ पे कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता है इसको। तो अब देखिएगा तो इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर आठ का हो जाएगा घोड़ों का। क्या? घोड़ों का इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये क्या करते हैं, घोड़ों का इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि अरब दुनिया में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले शांति कूटनीति के लिए ख्याति प्राप्त डैश सुल्तान कबूस बिन सईद का हाल ही में निधन हो गया। तो कहाँ के रहने वाले थे? याद रखेंगे ओमान के। कौन? ओमान के रहने वाले हैं। ज़्यादा पुराना हुआ नहीं है, 2020 का ये तो पूछा जा सकता है। तो सुल्तान कबूस बिन सईद आल जो थे इनका निधन हो गया। कहाँ के रहने वाले थे? ओमान के। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिए।
तो कहते हैं उस भौतिक विज्ञानी का नाम बताएँ जिसे न्यूट्रॉन की खोज का श्रेय दिया जाता है। 1932 की इस खोज के कारण उन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला था। ठीक है, इन्होंने न्यूट्रॉन की खोज करी थी और उनको नोबेल पुरस्कार भी 1932 में दिया गया। तो कौन हो जाएंगे? वो हो जाएंगे यहाँ पे चैडविक। क्या चैडविक इसके हो जाएंगे। इस तरीके से आप इसको याद भी कर सकते हैं। छोटी सी ट्रिक होती है ईंट पर नाचे वाला। ठीक, ईंट पर नाचे वाला कैसे करते हैं इसको, देखिए ई, ई से मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन। किसने की थी? थॉमसन ने की थी। टी से हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रोटॉन। प्रोटॉन किसने करी थी? रदरफोर्ड ने करी थी। अब नाइट इससे क्या होगा, न्यूट्रॉन होगा। अब यहाँ पे चा से क्या होगा, चैडविक हो जाएगा। तो ये ट्रिक है छोटी सी, आप तीनों को याद कर सकते हैं आराम से। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगले में कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक सलमान रश्दी के द्वारा नहीं लिखी गई। अब पुस्तक है जो सलमान रश्दी के द्वारा नहीं लिखी गई, ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह में अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें एक मिडनाइट चिल्ड्रन, ये सलमान रश्दी की पुस्तक है, और यहाँ पे इसके बाद हो जाएगा सेम और द सैटेनिक वर्सेस, क्या ये तीनों लिखेंगे, लेकिन एन एरिया ऑफ डार्कनेस जो है ये सलमान रश्दी के द्वारा नहीं लिखी गई। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि पर्यटक स्थल अरकू घाटी दक्षिण भारत में निम्नलिखित में से किस शहर के निकट स्थित है। ठीक है, पर्यटक स्थल अरकू घाटी दक्षिण भारत के निम्नलिखित में से किस शहर के निकट स्थित है? तो कहाँ है ये? विशाखापट्टनम में स्थित है। कहाँ? विशाखापट्टनम इसका राइट आंसर है, यहाँ पर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल इसका सही होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। तो इसमें कहते हैं निम्नलिखित में से किस खेल के लिए द्रोणावल्ली हरिका को प्रतिष्ठित पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अब जब पद्मश्री पुरस्कार दिया गया वहाँ पर एक खेल है, ठीक है, जिसके लिए द्रोणावल्ली हरिका को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। तो ये कौन से हो जाएंगे, किससे संबंधित हैं? शतरंज से, याद रखेंगे शतरंज से संबंधित। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे यहाँ पर, तो कहते हैं कि जनवरी 2020 तक श्री भूपेश बघेल निम्नलिखित में से किस राज्य के मुख्यमंत्री? तो अभी भी हैं, तो याद रखेंगे कहाँ के हैं ये, छत्तीसगढ़ के। कौन? भूपेश बघेल, ये छत्तीसगढ़ के हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो इसमें कहते हैं यहाँ पे कि लगभग 600 वर्षों तक परित्यक्त परित्यक्त रहने के बाद सांची की खोज किस वर्ष की गई थी? ठीक है, 600 वर्षों तक परित्यक्त रहने के बाद जो सांची की खोज करी गई थी वो करी गई थी 1818 में। कब? 1818 में इसकी खोज करी गई थी। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं लगातार चार टेस्ट श्रृंखला में दोहरा शतक बनाने वाले पहले और वर्तमान में एक बल्लेबाज कौन है? ठीक है, तो देखिएगा ये कौन से हैं अभी हाल ही में, ये है विराट कोहली। ये लगातार चार टेस्ट श्रृंखलाओं में इन्होंने दोहरे शतक मारे थे। ठीक है, याद रखेंगे। फिलहाल तो बहुत साल से शतक ही नहीं आया। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं इस उस मीडिया कंपनी का नाम बताएँ जिसने 21वीं सेंचुरी यानी कि फॉक्स को प्रसिद्ध स्टूडियो खरीद लिया है। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे जो आपकी twenty twenty first century Fox है उसका भी स्टूडियो उन्होंने खरीद लिया। तो किसने खरीदा है? डिज्नी ने खरीदा है। याद रखेंगे डिज्नी ने खरीदा है, बहुत ही बड़ी कंपनी है ये मूवी में। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं सर थॉमस रो इंग्लैंड के किंग जेम्स प्रथम के आधिकारिक राजदूत के रूप में किस मुगल सम्राट के दरबार में आए थे? तो याद रखेंगे ये आपका क्या होगा, जहांगीर। कौन? जो इंग्लैंड के किंग्स थे जेम्स प्रथम, ये कहाँ आए थे? जहांगीर के दरबार में आए थे सबसे पहले, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि जीएसटी का जो आपका लॉटरी वाला सिस्टम सेक्शन होता है, ठीक है, जीएसटी परिषद द्वारा लॉटरी के लिए निर्धारित की गई सामान जो वस्तुएं हैं वो कितने में रखी गई हैं, कितना रखा गया, तो 28% में, याद रखेंगे। जो लॉटरी पुरस्कार वाले हैं सब 28% के स्लैब में रखे गए हैं, ठीक है, 28% के स्लैब में रखे गए। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कोल थुनाडु और वल्लुवनाड और थेक्कुमकूर भारत के किस राज्य में प्राचीन काल में अल्पकालिक राज्य थे? ठीक है, यानी रखेंगे कोलुथुनाडु, वल्लुनाड और थेक्कुमकूर भारत के किस राज्य में प्राचीन काल में अल्पकालिक राज्य थे? तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा केरल। ये केरल में थे सारे के सारे, याद रखेंगे, बहुत ही कठिन प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर अगला कि निम्नलिखित में से मानव के कान का कौन सा भाग नहीं है, यानी कि मानव में जो हड्डी होती है कान में आपकी, तो उसमें से एक कौन सी इसमें नहीं है? तो देखिए रकाब नाम और कुकुद और स्थूल, ये सारी की सारी हड्डियाँ कान में पाई जाती हैं, लेकिन जो आपकी होती है उर्वस्थि, ये क्या है, ये आपके कान का भाग नहीं होती है, याद रखेंगे, ये पूछा जाता है कई बार। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो यहाँ पे बोला गया है कि श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है, ये 2020 की स्थिति के हिसाब से है, तो मैं आपको 2021 की स्थिति के हिसाब से बताऊँ तो अभी भी यहाँ पर गोटबया राजपक्षे हैं, ठीक है, 2021 और 22 में भी यहाँ पर गोटबया राजपक्षे हैं श्रीलंका के राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो इसमें कहता है कि विश्व खाद्य पुरस्कार संयुक्त राष्ट्र की सहायक है शाखा है, इसका मुख्यालय कहाँ है? बेसिकली यहाँ पे जो डब्ल्यू एफ पी है ना, ये आपकी विश्व खाद्य कार्यक्रम, इसका मुख्यालय कहाँ पे? तो रोम में स्थित है। कहाँ? रोम में स्थित है इसका मुख्यालय, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर चार इसका सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं निम्नलिखित में से किस अभिनेत्री ने मिशन मंगल फिल्म की प्रमुख महिला की भूमिका निभाई, जो मंगल ग्रह पर भारत के पहले मिशन में महिलाओं के योगदान की सच्ची कहानी को नाटकीय रूप से दर्शाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विद्या बालन। ठीक है, विद्या बालन, आपने मिशन मंगल अगर देखी होगी मूवी तो उसमें विद्या बालन को दिखाया गया है मेन भूमिका में। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं कि उस लेखक का नाम बताएँ जिसने अपनी पुस्तक एन एरा ऑफ डार्कनेस, ठीक है, an era of darkness the British empire in India के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता था। ठीक है, तो ये हो जाएंगे शशि थरूर। अब शशि थरूर की ये तो ज़रूरी नहीं कि पुराना हो गया, लेकिन ये याद जरूर रखिएगा कि एन एरा ऑफ डार्कनेस किसकी है ये, तो ये शशि थरूर के द्वारा लिखी गई, इसके शशि थरूर के द्वारा लिखी गई है एन एरा ऑफ डार्कनेस, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे यहाँ पर।
दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करेंगे तो कहते हैं कि जब आपकी रात आकाश में चमकने वाले पिंडों को किस नाम से जाना जाता है, ठीक है, निशाकाश या फिर रात आकाश में चमकने वाले पिंड जो हैं उनको किस नाम से जाना जाता है, तो हो जाएंगे खगोलीय पिंड। क्या? खगोलीय पिंड इनको कहा जाता है, ये रात आकाश में चमकने वाले पिंड होते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे यहाँ पे तो कहते हैं कि निम्नलिखित में से किस राज्य में माधवपुर मेला लगाया जाता है। ठीक है, कौन सा राज्य है जहाँ पर माधवपुर मेला लगता है, तो याद रखेंगे गुजरात में। कहाँ? गुजरात इसका राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर माधवपुर मेला लगता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे यहाँ पर, अगर क्वेश्चन नंबर चार की बात कर लेंगे तो ये 2020 का क्वेश्चन है, लेकिन हम इसको देख लेंगे एक बार नज़र से। तो विंग्स इंडिया 2020 का आयोजन निम्नलिखित हवाई अड्डों में किस हवाई अड्डे पर होना निर्धारित किया गया, यानी कि किस हवाई अड्डे पर किया गया ये विंग्स इंडिया का, तो कहा बेगमपेट हवाई अड्डे, कहाँ? बेगमपेट हवाई अड्डे पे। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं निम्नलिखित में से किससे पहले द लेडी विलिंगटन पार्क के रूप में जाना जाता है। ठीक है, कौन से पहले जो हैं जिनको द लेडी विलिंगटन पार्क के रूप में जाना जाता था, तो हो जाएंगे लोधी गार्डन्स को। किसको? लोधी गार्डन्स को या द लेडी विलिंगटन पार्क के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर इसका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए पेपर का लेवल यहाँ पे कैसा पूछता है टीसीएस। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि निम्नलिखित त्योहारों पर किसका अर्थ merry making of the gods है। ठीक है, merry making of the gods है, तो ये किसका अर्थ होता है, तो याद रखेंगे लाई हरोबा। लाई हरोबा जो एक त्यौहार है उसका यहाँ पर अर्थ जो होता है वो होता है basically merry making of the gods, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखें। एक चीज़ जान लीजिएगा, ये मनाया कहाँ जाता है? मणिपुर में। कहाँ? मणिपुर में मनाया जाता है लाई हरोबा। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे यहाँ पर। अगले में कहते हैं कि हर्यक वंश का शासक अजातशत्रु किसका पुत्र था। ठीक, हर्यक वंश का शासक जो अजातशत्रु था ये किसका पुत्र था, तो आसान ही हो जाएंगे बिंबिसार। ठीक है, किसका? आजाद शत्रु पुत्र ये किसका था? बिंबिसार का, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं निम्नलिखित में से कौन कशेरुकी प्राणी नहीं है, इसमें से कौन सा एक कशेरुकी प्राणी नहीं है ये पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर क्या होगा? घोंघा हो जाएगा। क्या? घोंघा जो है ये कशेरुकी नहीं है। बाकी देखें अगर पक्षी, स्तनधारी, मछली, सारे के सारे कशेरुकी प्राणी में आते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि जो अब gateway of India, Bombay gateway of India की आधारशिला कब रखी गई थी। ठीक है, गेट ऑफ इंडिया की आधारशिला कब रखी गई थी, तो याद रखेंगे ये कहाँ पे स्थित है, ये मुंबई में है और 1913 में इसकी आधारशिला रखी गई थी। कब? 1913 में इसकी आधारशिला रखी गई थी। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं यहाँ पर कि कर्नाटक के किस जिले में ब्रह्मगिरी वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है, कर्नाटक के किस जिले में वन्य जीव जिसका नाम है ब्रह्मगिरी ये स्थित है, तो कहाँ? कोडाकू में। कहाँ? कोडाकू में स्थित है, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं निम्नलिखित में से कौन सिरके का प्रमुख घटक है। अब सिरके का प्रमुख घटक कौन है? सभी को पता है कि एसिटिक एसिड जो होगा ये सिरके का सबसे प्रमुख घटक है और ये सबसे वीक एसिड माना जाता है। कहाँ? वीक एसिड भी माना जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए।
तो कहते हैं कि भौतिकी का वह नियम बताता है कि जब दो विद्युत आवेशों के बीच दूरी दोगुनी हो जाती है, उनके बीच बल उनके पूर्व मान से एक चौथाई तक कम हो जाता है। तो ये किस नियम में कहा जाता है? याद रखेंगे कि कुलाम का नियम है, ठीक है। जो कुलाम का नियम है वह यह चीज़ कहता है कि दो विद्युत आवेशों के बीच दूरी दुगनी हो जाए तो उनकी बीच जो फोर्स लगता है, जो बल लगता है, पूर्व मान से एक चौथाई कम हो जाता है। जितना पहला था उससे एक चौथाई कम हो जाता है, कुलाम का नियम कहता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि जो बोर्रा गुफाएँ भारत के पूर्वी तट पर निम्नलिखित पहाड़ियों में से किस पहाड़ी पर स्थित हैं? ठीक है, कौन सी गुफाएँ? बोर्रा नामक गुफाएँ भारत के पूर्वी तट पर निम्नलिखित पहाड़ियों में स्थित हैं। तो याद रखेंगे कहाँ पर है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनंतगिरी। देखिए कितना बढ़िया क्वेश्चन पूछता है टीसीएस, तो अनंतगिरी में स्थित है, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो इसमें कहते हैं जो ये तो पुराना हो गया काफ़ी, चलिए अगला देखें। तो ये यहाँ पे देखें थोड़ा सा ये जानने योग्य बात है, पुराना है लेकिन जानने योग्य है। तो कहते हैं कि जो कर्म योद्धा नामक पुस्तक का विमोचन है या किसके मतलब अमित शाह ने इसका विमोचन किया, कर्म, कर्म योद्धा ग्रंथ का, ठीक है। अब यह पुस्तक किसके जीवन पर आधारित है, तो याद रखेंगे नरेंद्र मोदी। इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये पुस्तक है इसका विमोचन अमित शाह ने किया था और यहाँ पे किस पे आधारित है, नरेंद्र मोदी पे आधारित है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो कहते हैं कि जब पुरातत्व वेता आर नागास्वामी किस देश द्वारा रजत जयंती अंतर्राष्ट्रीय कला सम्मेलन में सम्मानित किया गया है, तो याद रखेंगे कौन से, बांग्लादेश से। किससे हैं ये, बांग्लादेश से इसको सम्मानित किया गया है आर नागास्वामी। कौन है, पुरातत्ववेत्ता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं निम्नलिखित देशों में किस देश में प्रतिष्ठित हेस्टिंग अंतर्राष्ट्रीय शतरंज कांग्रेस का पंचानबेवां संस्करण आयोजित किया गया था, ठीक है। देखेंगे तो यहाँ पे कहाँ पे किया गया, इंग्लैंड में। इंग्लैंड में पंचानबेवां संस्करण आयोजित किया गया किसका, प्रतिष्ठित हेस्टिंग अंतर्राष्ट्रीय शतरंज कांग्रेस। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो ये देखिएगा यहाँ पे तो कहते हैं कि टोक्यो ओलंपिक 2020, क्योंकि 2021 में हुआ तो इम्पोर्टेंट है, तो यहाँ पे याद रखें क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय घुड़सवार कौन बने, फवाद मिर्जा। याद रखेंगे फवाद मिर्जा। टोटल भारत ने कितने पदक जीते थे, तो सात पदक जीते थे और इसमें स्वर्ण पदक कितने थे, एक स्वर्ण पदक था। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो कहते हैं निम्नलिखित ग्रंथियों में कौन सी ग्रंथि फेफड़ों के बीच विद्यमान रहती है। अब एक ग्रंथि है, एक यहाँ पे ग्लैंड है जो फेफड़ों के बीच में रहती है, तो कौन सी होती है, जो थाइमस ग्लैंड है ना, ये आपकी फेफड़ों के बीच में विद्यमान रहती है। कौन सी, थाइमस ग्लैंड फेफड़ों के बीच में रहती है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं कि जब हम प्याज काटते हैं तो सिंथेज एंजाइम प्याज के अमीनो एसिड सल्फाइड को किस एसिड में परिवर्तित करता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सल्फेनिक एसिड। क्या, सल्फेनिक एसिड में ये कन्वर्ट करता है, इसी वजह से हमको आंसू भी आते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं यहाँ पर कि देखिए कितना लंबा चौड़ा क्वेश्चन है कि उद्योग 4.0 एक जटिल साइबर भौतिकी प्रणाली है जो डिजिटल प्रौद्योगिकियों के साथ उत्पादन में सहयोग करती है। रेल मंत्रालय और विज्ञापन एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने उद्योग 4.0 पर एक अनूठी परियोजना आरंभ करने के लिए किस संस्थान के साथ साझेदारी की है? तो याद रखें कहाँ, आईआईटी कानपुर के साथ। किसके साथ? आईआईटी कानपुर के साथ इसकी साझेदारी करी गई है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए यहाँ पे, तो कहते हैं कि वैश्विक निवेश जो आपका एक्सडेंट एक्सटेंड है ना 2020 की बात कर रहे हैं, तो ये तो पुराना हो गया, चलिए इसको छोड़ देते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए, तो कहते हैं निम्नलिखित में से कौन नंद वंश का अंतिम शासक था? ठीक है, नंद वंश का अंतिम शासक यहाँ पे कौन था? तो याद रखेंगे घनानंद। क्या? घनानंद जो थे ये नंद वंश के अंतिम शासक थे। चलिए आसान था। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो कहते हैं यहाँ पर कि खादी और ग्रामोद्योग उद्योग जो आपका के वी आई सी है, खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग ने पहला रेशम संस्करण या फिर सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट किस राज्य में स्थापित किया है? तो याद रखें गुजरात में। कहाँ स्थापित किया? गुजरात में इन्होंने स्थापित किया है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। ये हो गया। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो इसमें कहते हैं कि निम्नलिखित में से किसे पचासवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो याद रखेंगे इंपॉर्टेंट है, तो याद रखेंगे पचासवें। अब इक्यावनवा इंपॉर्टेंट है, इक्यावनवा किसको दिया गया? रजनीकांत को। किसको? रजनीकांत को दिया गया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला।